तो देश भर में दिवाली की धुम है, मजारों में रौनक भी देखने को मिल रही है तो पटाकों की दुकान की बात की जाए तो भीर काफी जादा नजर आ रही है देखें कल तो दिवाली का तिवार है इसले पटाको की दुकान पर भीर तो जाहिर से बात दिखती है लेकिन चुकि आज भारत और पाकिस्तान की बीच भी मुकाबला है इसले पटाको की दुकान पर अगर देखा जाए तो और भी जादा भीर बढ़ गई है क्योंकि सभी को उम्मिद है कि भारत आज का मैज जीतेगा तो आतिश बाजी तो शाम को होगी ही होगी तो देश भर में दिवाली की धूम इस वक्त देखी जा रही है और बाजारों से जुड़ी हुई पलपल की तस्वीर भी हम आप तक पहुचा रहे हैं कि सुबा होते ही लोग खरिदारी के लिए पहुच रहे हैं बाजारों में बड़ी भीर उमड़ी हुई दिखाई देरी चाय वो मिठाए की दुकानों की बात की जाए या फिर साज सज्जा के समान फूलों की दुका सभी जगा अच्छी खासी रौरा किस बार देखने को मिल तो जैसे जैसे दिवाली का वक्त पास आता जा रहा है बाजारों में रौरा को और भी जादा बढ़ती जा रही है पटाकों की दुकान की बात की जाए तो बड़ी सक्ख्या में लोग पटाकों घरिदारी के लिए पहुच रहे हैं तो चलिए बाजारों में इस वक्त किस तरह की रोनक दिखाई दे रही है यह बताने के लिए हमारे सब्सक्राइब गौरा इस वक्त आप कौन से बाजार में मौजूद है वाकी तस्वीर हमारे दर्शों को तक पहुचाईए जी बिल्कुल देखें मैं इस वक्त राजधानी रायपूर के हिरदा इस्तल जैस्तम चौक्स के होकर गुजरने वाले मारवी रोड में मौजूद हूँ जहां पर हर तरीके का बजार उपलब्ध है चाहे वो कपड़े का हो इलेक्रोनिक्स का हो या फिर साथ सज्जा का या मिठाई की दुकाने हो वो इसी एक जो आप मेरे इस तस्वीर के माध्याम से दिखाना चाहूंगा इसी एक सड़क में आपको पूरी की पूरी दुकाने मिल जाएंगी जहां पर आपको सभी चीजे मिल सकती है चाहे वो कपड़े की बात की जाए और अन्य साथ सज्जा की बात की जाए यहां पर आपको सभी चीजे मिल जाएंगी सबसे बड़ा इदा इस्तल है राजधानी रायपूर का और सभी सामगरी यहां पर मिलती है लोगों में खरीदारी को लेकर काफी उस्सा है इस भीड से अंदाजा लगाया जा सकता है कि कितनी बड़ी संक्या में ल लिए इस रोड में जहां पर पहले एंट्री रहती थी आप फूर्विलर की एंट्री भी बन कर दी गई है और बकाइदा पुलिस के जवान जो है वह यहां पर मौजूद है और किसी भी तरीके की अपरी घटना को देखते हुए उन्हें यहां पर तैनाथ किया गया है खास ने उसके तयार किये जालर है और जो अन्या चीज़े वह यहां पर मौजुद देखी अभी धान के बाली से जो है साजाने की तयारत बनाई जा रही है इसे घर के में गेट में लगाया जाता है सुब माना जाता है इसको हम बाहर से ही आएं कहां से आएं हैं जांकी अबनपू गर दुवार में पूजा करते हैं और दर्वाजे में टांग के चीरिया को दाना किलाते हैं तो देखिए यह अलागी परंपरा है इसका खासा महत रहता है बड़ी संक्या में जो आज पास के गाओं के लोग हैं ग्रामीन है वो यहां तक पहुंचते हैं और अलग-अलग तरी कान लगाते हैं और इसकी विक्री भी खूब जादा देखने को मिलती है तो देखिए चिरेचुगरी की तस्वीर तो आपने दिखाए इसके अलावा आसपास और कौन को से बज़ार लगे हूँ कैमरा परसन को कई थोड़ा सा कैमरा घुमाए और वो तस्वीरे भी हम तक प पा रहे हैं तो जली दुबारा जूड़ने की कोशिश करेंगे हम गौरों से गौरों के आप तक मेरी आवास पहुंच रही है गौरक चिरे चुगनी की आपने तस्वीर दिखाई जहां पर जो बेचने वाले हैं वो उनके चाहरे पर भी खुशी दिख रहे हैं लोग भी लेने के लिए पहुंच रहे हैं इसके आसपास और कौन को से बज़ार लगे हैं उसकी रौनक भी हम तक पहुंच आई जी देखें बिल्कुल यह जैस्थम चौक है यहां पर यह पूरे वेपार जो गहों से आए ग्रामीने मैंने आपको उनकी तस्वीर दिखाई और खास बात यह है कि देखें जो फूल है दिवाली में गेंदा फूल कभी एक अलग महत वर रहता है लोग गेंदा फूल से प्रसाज हो अरुसके साथ इलाइची डाने प्रसाज चड़ता है वह यहां पर पूरी तरीके ते पूजन सामगरी के साथ यहां पर मिल रहे है और खास बात यहैं कि पीछे मैं अपने सयोगी से जी जो पूरा कॉंप्लेक्स दिख रहा है यह चट्पिस गड़ का सबसे बड़ा मार्केट है भीड़ अच्छी रहती है यदि हम बात करें तो ठीक सामने जो सड़क दिख रही है उसमें कपड़े के बजार है बड़े कपड़े के बजार है वह भी मौझूद है कपड़ा लेने लोग जाए तो जहां तक नजर जाएगी आपको लोगी लोग नजर आ कर दो जाएगी बड़े कर दो घजचा तक है झाल है क्या कम पर चारा है बात कर दो थांव बात कर दो दो फो जाएगी दिदाए भी मौझ भी तो वह जोग पने दिएग़े कि तर वहज़े कि लोग मौझ भी और धूल